नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पर। आज हम पढ़ने वाले हैं रैंकिंग यानी कि क्रम व्यवस्था, यानी कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए हर बार पूछे जाने वाले पांच प्रश्न जो SSC, CHSL, group D, railway, Vyapam इस तरह के एग्जाम में काफ़ी आप लोग का हेल्पफुल मिल सकता है। चलिए जैसे क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न आपके सामने है, किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी पंक्ति में आपका नंबर ग्यारहवा है तो यह बताइए कि पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं। प्रश्न में क्या क्या है कि किसी भी छोर से हम बाएं तरफ से भी चालू कर सकते हैं, दाएं तरफ से भी चालू कर सकते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर किसी पंक्ति में आपका नंबर ग्यारहवा है, चले मान लेते हैं हम यहाँ पर ग्यारहवा नंबर है, ठीक है। हम बाएं से स्टार्ट कर लेते हैं, तो इसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा, left plus right minus one. तो फार्मूला हम रख लेते हैं, क्या हो जाएगा, ग्यारह प्लस ग्यारह माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन, यानी कि इक्कीस। तो हमारा स्थान कौन सा होगा, ट्वेंटी वन यानी इक्कीस हो जाएगा, ऑप्शन तीन सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगर यह प्रश्न आपको समझ में नहीं आया होगा तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर सुधीर का कक्ष ऊपर से सातवां है तथा नीचे से अट्ठाईसवां है। ऊपर से कितना बोला गया है, सातवां, और नीचे से अट्ठाईसवां। कक्ष में कुल कितने विद्यार्थी हैं? अगर इसी तरह का कभी भी सवाल पूछे, ऊपर से या नीचे से या दाएं से बाएं से, तो क्या करोगे, दोनों को जोड़ देना है और माइनस वन करना है। हमेशा ध्यान में रखना है, दोनों को क्या करना है, जोड़ना है और माइनस वन करना है। फार्मूला के लिए क्या होगा, left plus right minus one, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर मान रख के देख लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, seven plus twenty eight minus one, तो कितना हो जाएगा, थर्टी फोर। कितना आ जाएगा, थर्टी फोर यानी कि चौंतीस। कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है, पहला ऑप्शन में, तो यही आंसर हो जाएगा। चलिए अगर यह प्रश्न आपको समझ में नहीं आएगा तो तीसरा प्रश्न जरूर समझ में आएगा। लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पर तीसरा और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, एक अस्सी लड़कों की कक्षा में कितना बोला गया, अस्सी लड़कों की कक्षा में एक लड़के की योग्यता श्रेणी में ऊपर से तिरालीसवां स्थान है। कौन सा स्थान है, ऊपर से तिरालीसवां, तो उसका नीचे से कौन सा स्थान पूछा गया। कभी भी अगर ऊपर से इतना नंबर दिया रहेगा और नीचे से इतना इतना स्थान पूछेगा तो क्या करना है मैं बता रहा हूँ, उसको ध्यान से समझिएगा। तीसरा और बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। प्रश्न कहता है कि एक अस्सी लड़कों की कक्षा में कितने लड़का है, अस्सी लड़कों की कक्षा में एक लड़के का योग्यता श्रेणी में ऊपर से तिरालीसवां स्थान है। कौन सा स्थान है, तिरालीसवां, और उसका नीचे से कौन सा स्थान होगा। कभी भी इस तरह का सवाल पूछे तो क्या करोगे, सबसे पहले अस्सी माइनस तिरालीस प्लस वन करोगे तो कितना आ जाएगा, अड़तीस। अस्सी में माइनस तिरालीस घटाओगे कितना, सैंतीस, और एक जोड़ दोगे तो अड़तीस हो जाएगा। ऑप्शन में कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन दो में अड़तीस। अगर इस तरह का नहीं बना सकते तो क्या करोगे, अस्सी लड़कों की कक्षा में एक लड़के की योग्यता ऊपर से बोला गया है तो अस्सी अस्सी लड़का है अगर ऊपर से बोला गया तो एक जोड़ देंगे तो इक्यासी माइनस तिरालीस कर देंगे तो आंसर भी आ जाएगा अड़तीस, है ना। चलिए देखते हैं यहाँ पर जो आपको मैं चौथा और पांचवा क्वेश्चन कराऊंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टाइप का क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। देखिए कहता है प्रश्न, एक पंक्ति में बाईं ओर से एक स्थान ग्यारहवा है। कौन सा स्थान है? एक पंक्ति में बाईं ओर से एक स्थान ग्यारहवा है, जबकि बी का स्थान दाहिनी ओर से दसवां है। यदि उन दोनों के स्थान बदल दिए जाए, देखिए अब आपस में बदलने की बात कर रहा है, अब दोनों को आपस में बदल दिए जाए तो ए बाईं ओर से अट्ठारहवां स्थान हो जाता है। तो इस पंक्ति में कुल कितने लोग होंगे? और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। देखिए प्रश्न कहता है यहाँ पर कि बाईं ओर से, बाईं ओर से एक स्थान ग्यारहवां है। देखिए बाईं ओर से कौन सा स्थान बोल रहा है? ग्यारहवां है। अब उसी प्रकार बी का स्थान दाहिनी ओर से कितना है? दसवां है। अब यदि दोनों के स्थान आपस में बदल दिए जाए तो एक स्थान, एक स्थान बाईं ओर से कितना हो जाता है? अट्ठारहवां हो जाता है। देखिए यहाँ पर कि पहले क्या बोला था, एक स्थान, एक स्थान कितना था? बाईं ओर से ग्यारहवां था। अब उस स्थान को बदल दिया है तो एक स्थान बाईं ओर से अट्ठारहवां हो गया है। तो क्या करेंगे, अट्ठारह प्लस दस, अट्ठारह प्लस दस करेंगे और माइनस वन कर देंगे, कितना आ जाएगा? सत्ताईस आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है आपको? तीसरा वाला सवाल, तीसरा वाला आंसर में है ना, तो ऑप्शन सी हो जाएगा सत्ताईस। देखिए एक बार और समझाता हूँ इसको। देखिए यहाँ पर प्रश्न में क्या है कि बाईं ओर से एक स्थान ग्यारहवां था और बी का स्थान दाहिनी ओर से दसवां, बाईं ओर से ग्यारहवां और दाहिनी ओर से दसवां, जबकि एक स्थान बदल चुका है तो उसका स्थान कौन सा हो गया? अट्ठारहवां हो गया है, है ना। अब दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? अट्ठारह दस अट्ठाईस माइनस वन यानी कि सत्ताईस, तो इसका आंसर सत्ताईस होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पांचवा सवाल। ये पांचवा सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से ज़रूर समझना। राजू ऊपर से दसवां स्थान पर है और रवि नीचे से इक्कीसवें स्थान पर। कौन सा बोला गया? राजू ऊपर से दसवां स्थान पर है और रवि नीचे से इक्कीसवें स्थान पर। अब उनके बीच में तीन छात्र हैं तो कक्षा में कुल कितने छात्र होंगे? इस तरह का प्रश्न एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, जैसे एसएससी, रेलवे, है ना। देखिए यहाँ पर ध्यान से समझना, राजू ऊपर से कौन सा स्थान है? दसवां स्थान है, जबकि रवि नीचे से इक्कीसवें स्थान पर है और बीच में तीन छात्र हैं। कुल कितने पूछा गया है? कुल कितने छात्र हैं? तो इसके देखिए अब यहाँ पर अधिकतम नहीं पूछा गया है ना न्यूनतम नहीं पूछा गया है, हम दोनों तरीके से बनाएंगे इसको, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको। देखिए अगर यहाँ पर अधिकतम के लिए पूछता है तो क्या करेंगे, पहले बाएं जोड़ेंगे फिर दाएं जोड़ेंगे प्लस बीच के स्थान जोड़ेंगे, यानी कि तीनों को जोड़ेंगे अगर अधिकतम के लिए पूछा तो। देखिए यहाँ पर दस प्लस इक्कीस प्लस तीन यानी कि तीनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? चौंतीस हो जाएगा। अगर यही सवाल में अगर न्यूनतम के लिए पूछा जाए तो क्या करेंगे, दाएं प्लस बाएं माइनस बीच प्लस दो, यानी कि दोनों को जोड़ेंगे, आए बाएं यानी कि दोनों को जोड़ देंगे, बाएं का स्थान और दाएं का स्थान। दस और इक्कीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? इकतीस हो जाएगा, है ना। अब उसके बाद क्या करेंगे, माइनस करेंगे और तीन और दो जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा। हमेशा देखिए अगर न्यूनतम के लिए पूछे गए तो इसमें जो बीच का स्थान है वहाँ पर दो जोड़ना आवश्यक है, न्यूनतम के लिए बोलेगा तो। अब इसका आंसर कितना आ जाएगा, इकतीस में अगर माइनस पाँच घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, जल्दी घटाइए। न्यूनतम के लिए पच्चीस ही तो आएगा ना, है ना। अगर यह ऑप्शन नहीं दिया है तो ऑप्शन पहला वाला मारेंगे चौंतीस, है ना। अगर अधिकतम और न्यूनतम नहीं दिया है, अगर दोनों में से एक आंसर आता है तो आपको वही आंसर लगाना होगा। अगर ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यह हमारा पार्ट वन वीडियो था रीजनिंग से संबंधित सवाल। कल हम अपलोड करेंगे पार्ट टू वीडियो, ठीक है। इसका आगे पांच प्रश्न और कराएंगे जो एसएससी, रेलवे, युवापा में पूछा जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ओके।